करेक्शन कराने के लिए क्या मांगा जा रहा है यह आज़कूल का आज़कूल में यह सब लग रहा है जरंते थी त्रूटिंग और यह इंटर जो की करेक्शन रहे है यह इतना सारा बलाना पुड़ेगा जिसको जो कराना है दोस्तों यह वीडियो उन सब छात्रों के लिए होने वाला है जो कि अपना हाइस्कूल और इंटर का मार्शिट संसोधन कराना चाहते हैं जो कि उनका नाम या जनतिती गड़बड हो गया है तो वह सही कराना चाहते हैं दोस्तों अभी हमाई हुए है अपने जिला मेटकर अच्छी एंटर काऊली के इपना प्रक्ट करें हाइस्कूल देए हुए हमेद् हैं आइस्टों आज जरू जया घंदा इंटा मुण थे रोग जिले लुप टना शरॉक्त तीजया सो मार्या तकि ल्गा घंडाय उंसे हो अश्रिय जो लगा है बोट पर यह शेहित भी हो겠지만 भी का जीशा हो न जियां मेशांत रिया मुझाल हुआ है वडसर कते है सबस्कुर करें करणा वडसर सचाथ करता है क्या बताएं चो नहीं पाया बस जोड़ा रहे हैं यह बारा तारिक से केंप लगा हुआ है और भस्तों है क्योंकि यह जो कैंप है उन सब के लिए है जो अपना मार्चे यूपी बॉर्ड जो कि यूपी बॉर्ड वालों का लगा हुआ है पहले दे चुके हैं अपना संसोधर कराने के लिए जो की बनारत गए हुए हैं बहुत लोग तो उन सब के लिए यह हैं मार्चिस संसोधन तो यही पेपर में अगर लिख दिया गया होता कि यह उन सब लोगों को लिए है तो इसना लोग जोड़ने नहीं आते हैं पहुत जादा वीड़े देख सकते हैं अब यह राज़गी इंटर कालीग तो चलते हैं घर फिर बात बताते हैं क्या और कैसे करना है आपको चलते हैं अभी एक बज़ रहे हैं दो पार के अभी तो गहर चल कर बात करते हैं बहुत ही जादा गरमी है बहुत तो दोस्तों घर पे आ चुके हैं बहुत ही ज़्यादा गर्मी है और हमारे घर से पचेश किलोमेटर दूर था वो कॉलेज जो कि जहां ये मार्चिट सही हो रहा था और यह हम आप लोगों को बता दें कि अगर आप मार्चिट यूपी बोर्ड का मार्चिट सही कराना चाहते हैं जैसे 10 और 12 वालों का तो आप तो पहले जान लेगी क्या-क्या लगेगा तो अभी हम आपको ये इसका क्या-क्या लगने वाला है जो कि संसोधन करने में और तो देख लीजे इसमें क्या-क्या लगने लगने वाले हैं डॉकुमेंट जो कि वहां पर चिपकाया गया था ये और क्या बताएं बहुत ही दिक्कत हुआ क्योंकि घर से बहुत जादा दूर था और धूप में गये क्या-क्या डॉकुमेंट लगने वाले थे यही अगर पेपर में लिख के दे देतें जिसे पेपर ले आया था कि यूपी बोर्ड का 12 जून से 30 जून तक अपने जिला में जाकर आप सही करा सकते हैं लेकिन ये उन सब चात्रों का है जो कि पहले से बनारस में अपना ये संस पूर्या डॉकुमेंट जो कि सारा डॉकुमेंट्स और संसोधन कराने के लिए क्या-क्या स्कूल से चाहिए आपको साथ से आठ डॉकुमेंट्स लगेंगे जो कि आपकी मार्चित में जो गलती हुई है जैसे जनंतित हो गया या नाम हो गया तो इन सब को सही कराने में तो तो साथ से आट डाकुमेंट्स लगेंगी जो कि आपके स्कूल से मिलेगा आप स्कूल में जा कर बताईए कि हमें ये सही कराना है तो हमें आप और उसमें एक डाकुमेंट्स ऐसा है जैसे कि हाई स्कूल में हमने देखा कि उसमें लिखा हुआ था कि हाई स्कूल जनमती थी अ चाहिए जनमतीर सुधाने में आपको एक से लेके दस तक का टी-सी तो सोचिए ये बहुत ही मुछन हो सकता है मिलने में क्योंकि ए से लेके दस तक का टी-सी तो बहुत रेर ऐर कास में मिल सकता हैキ kry., तो अब हम ers Linda S what he is J neighbour बनारस में इतना डॉक्मेंटस नहीं लगेगा, वहाँ पर जाकर सही कराएंगे, क्योंकि हमारा बस J-A-Y लिख दिया गया है, हमारा है J-A-I जैसवाल, J-A-I, yes W-A-L, हम ये लिखते हैं, वो लिखे हैं, J-A-Y, yes W-A-L. वाई और आई का फर्ख है अब सिर्फ दो दिन रहेगा इसके बाद दूसरे जिला में जाएगा जैसे आजमकड हो गया आगे और परियागराज और आगे ऐसे आगे आगे चलता रहेगा ये 30 जून तक रहेगा भी आगे पूरे यूपी में ये हो रहा है और यही बस पेपर में लिख दिया गया होता है ये उन सब चात्रों के लिए जो पहले से रेजिस्टेशन करके कर चुके हैं जो कि जिनका अभी पेंडिंग में सब पढ़ा हुआ था काम उन सब के लिए है तो हम सब जैसे लोगों को द तो तब तक के लिए आप भी हस्ते रहें मुस्कराते रहें धन्वाद और गर्मी बहुत है ध्यान रखें